So hello welcome back guys, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों यदि आप एक Coin Dcx के यूज़र है और आपको जो है आईएनआर डिपॉजिट करने में, यानी कि दोस्तों पैसे डिपॉजिट करने में अगर परेशानी हो रही है, तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आप सभी को यहाँ पे डिपॉजिट करके दिखाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों मैं अभी इसमें यूपीआई के थ्रू डिपॉजिट करके दिखाने वाला हूँ। तो क्या प्रोसेस है और कैसे आप जो है यूपीआई के थ्रू डिपॉजिट कर सकते हो, तो पूरा का पूरा मैं अभी इसमें लाइव करके दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी आप सभी के लिए, तो वीडियो एकदम एंड तक ज़रूर देखना, ठीक है। एंड दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रख लेना, ताकि इसी तरह के अगर कोई भी इंटरेस्टिंग वीडियो आए तो वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। एंड दोस्तों यदि आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं है तो नीचे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे देखने को मिल जाएगी, तो आप जो है वहाँ से चेकआउट करके एक बार ज़रूर वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लेना, क्योंकि दोस्तों हमारे टेलीग्राम में यहाँ पे अपलोड होने से पहले काफ़ी सारी अपडेट्स एंड ऑनलाइन अर्निंग या फिर क्रिप्टो के रिगार्डिंग कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन आती है तो वहाँ पे आपको सबसे पहले देखने को मिल जाती है। तो जाके आप हमारे टेलीग्राम में भी ज्वाइन कर लेना, ओके। एंड चलिए फिलहाल हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों, यदि आप आ, सबसे पहले अगर अपना Coin Dcx का एप्लीकेशन खोलोगे तो इस तरह का कुछ इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको पता ही होगा कि यहाँ पे आपको अपने अकाउंट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आप सभी के सामने आ जाएगा, जिसमें कि सबसे ऊपर आप देख सकते हैं अवेलेबल टू इन्वेस्ट। यहाँ पे दोस्तों यदि आप अगर पुराने कस्टमर है तो यहाँ पे आपका अमाउंट शो कर जाएगा अगर आपका आईएनआर में पैसे हैं तो, और अगर आप न्यू हैं तो यहाँ पे डायरेक्टली ऐड फंड का ऑप्शन आपका शो करेगा, ठीक है। तो मेरा यहाँ पे ये फ्रेश अकाउंट है तो यहाँ पे इसीलिए डायरेक्टली ऐड फंड का ऑप्शन क्लिक कर रहा है। तो आप जो है डायरेक्टली इसी में क्लिक करिएगा, ऐड फंड रहेगा या फिर अगर आपका बैलेंस रहेगा, दोनों में से अगर क्लिक करिएगा तो इस तरह का जो है इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं दो ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं।
में है।
दोस्तों एक ऑप्शन आता है विड्रॉल फंड का एंड एक आता है ऐड फंड का, जो कि ऑब्वियस सी बात है, आपको अगर पता होगा कि विड्रॉल फंड मतलब कि हम लोग पैसे विड्रॉ करने की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी हम लोग यहाँ पे डिपॉजिट करके दिखाने वाले हैं, इसलिए आपको क्या करना है, ये ऐड फंड वाले बटन पे करना है क्लिक, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो इस तरह का कुछ इंटरफेस आप सभी के सामने आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको अमाउंट ऐड करना है, ठीक है। कितना अमाउंट ऐड करना है वो भी यहाँ पे नीचे देख सकते हैं। मिनिमम अमाउंट आप यहाँ पे सौ रुपये ऐड कर सकते हैं, मैक्सिमम आप जितना चाहो वो ऐड कर सकते हो, ठीक है। मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं है, आप जितना भी चाहो एक बार में ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद क्या करना है, चलिए मैं यहाँ पे डेमो के लिए सौ रुपये ऐड करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे सिंपली से चलिए हम यहाँ पे सौ ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे ऊपर में सौ रुपये लिखना है एंड सिंपली से ये जो कंटिन्यू वाला बटन है उस पर करना है क्लिक, ठीक है। उससे पहले तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है कि आप जो भी यहाँ पे अकाउंट ऐड किए हैं, अगर आपका वही अकाउंट है तो सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ पे डिपॉजिट करते वक्त आपका जो है पैसा ताकि फंसे नहीं, ठीक है। तो मेक श्योर कर लीजिएगा आप जो है उसी अकाउंट से यहाँ पे डिपॉजिट करिएगा, किसी और का अकाउंट मत यूज़ करिएगा, नहीं तो आपके पैसे फंसने के ज़्यादा चांसेस हैं। और मतलब ऐसा होता है काफ़ी लोग ये करते हैं कि आपके नाम से Coin Dcx का अकाउंट बना है और किसी और के अकाउंट से या फिर पेटीएम से या फिर और कहीं से भी वो मतलब पैसा लेने की कोशिश करते हैं यूपीआई के थ्रू।
क्योंकि दोस्तों यूपीआई में तो कोई लिमिटेशंस होते हैं नहीं, इसी वजह से आप पेटीएम से भी कर सकते हो, फ़ोनपे से भी कर सकते हो, लेकिन दोस्तों उसमें अकाउंट जो लिंक है वो आपका अपना ही होना चाहिए। मैं भी अभी इसमें पेटीएम के थ्रू ही करके दिखाने वाला हूँ, तो कैसे करते हैं चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे सौ रुपये डाल के मैंने यहाँ पे ये जो कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर दिया, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन आपके सभी के सामने आएंगे। पहला अभी बाय डिफ़ॉल्ट मेरा यहाँ पे यूपीआई सेलेक्ट है, ठीक है, तो यूपीआई से अभी हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। दूसरा ऑप्शन है दोस्तों मोबीक्विक। दोस्तों कुछ टाइम ये होता है कि यूपीआई का ऑप्शन कभी-कभी जो है बंद हो जाता है, यदि आपका बंद है तो वो भी नीचे comment बॉक्स में comment करके बता दीजिएगा, उसका भी मैं एक सॉल्यूशन बता दूंगा ताकि आप जो है यूपीआई के थ्रू ही डिपॉजिट कर पाए अगर ये ऑप्शन आपका बंद रहे फिर भी, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग वो भी टॉपिक रहेगा, मैं वो भी वीडियो जल्द ही लेके आऊँगा चैनल पे, तो आप जो है चैनल के साथ ज़रूर बने रहना, क्योंकि दोस्तों अगला वीडियो मेरा वही होगा कि अगर ये ऑफ भी है तो आप फिर भी यूपीआई के थ्रू कैसे डिपॉजिट कर पाओगे, ठीक है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक रहने वाली है नेक्स्ट वीडियो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को भी ऑल पे सेट करके रख लेना, ठीक है। फिलहाल हम लोग यहाँ पे अभी यूपीआई के थ्रू करने वाले हैं, तो चलिए हम लोग यहाँ पे यूपीआई पे कर लेते हैं क्लिक। यहाँ पे ऊपर वाला में बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट ही है, ठीक है। सिंपली से क्या करना है, कंटिन्यू वाले बटन पे कर देना है क्लिक। जैसे ही हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू किए तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इंटर यूपीआई आईडी डालने का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे दोस्तों आपको कोई भी एक यूपीआई आईडी डाल लेना है, चाहे वो फ़ोनपे का हो चाहे वो पेटीएम का हो। एंड वो कैसे पता करते हैं तो उसके लिए आपको सिंपली से अपना फ़ोनपे या पेटीएम ओपन करना है और उसके प्रोफाइल वाले सेक्शन पे जाना है, ठीक है। वहाँ पे लिख के आ जाता है। मैक्सिमम लोगों का क्या होता है, उसका मोबाइल नंबर ही होता है पेटीएम में। मैं यहाँ पे चूँकि पेटीएम से करके दिखा रहा हूँ इसलिए पेटीएम बता रहा हूँ। और उसके बाद लास्ट में एट द रेट पेटीएम लग जाता है। अगर आप फ़ोनपे से कर रहे हो तो लास्ट में आपका नंबर के बाद at the rate Y B L या फिर आई बी एल या फिर ए एक्स एल ऐसा कुछ लगता है। तो आप जो है जाके अपने पेमेंट मेथड में जाके चेक कर सकते हैं कि आपका U P I I D क्या है, वो यहाँ पे फिल कर लेना है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना जो है यूपीआई का आईडी जो है मेरा पेटीएम का है, मैं उसको यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। जैसे कि देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दोस्तों लास्ट में एट द रेट पेटीएम लगाया है क्योंकि मेरा यहाँ पे पेटीएम है, ठीक है। जैसे यहाँ पे दोस्तों वेरीफाई एंड पे में जैसे हम लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे जो है थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, ठीक है। एंड उसके बाद क्या होगा, हमारे पेटीएम में एक नोटिफिकेशन आएगा, साथ ही साथ एक मैसेज भी आ जाता है क्योंकि मैंने यहाँ पे पेटीएम का जो है लिंक डाला है इसलिए। आप चाहो तो अपने डायरेक्टली अगर आपका कोई भी अगर यूपीआई का आईडी है तो वो भी डाल सकते हो, ठीक है। देख सकते हैं मेरे यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आ चुका है एंड यहाँ पे वेटिंग अभी है मेरा पेमेंट के लिए। पाँच मिनट का टाइम रहता है, पाँच मिनट के अंदर ही आपको यहाँ पे कर लेना है, ठीक है। तो सिंपली से इस लिंक पे हम लोगों को कर देना है क्लिक, तो हमारा पेटीएम ओपन हो जाता है। एंड आप जैसे पेमेंट करते हो सिंपली आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे आ, तो यहाँ पे रिक्वेस्ट भी सौ रुपये का आ चुका है, एक रुपये भी मेरे यहाँ पे चार्ज नहीं कटा है, आप जैसे कि देख सकते हैं, ठीक है। सिंपली से क्या करना है, आप जिस तरह पेमेंट करते हैं पेमेंट कर देना है। एंड यहाँ पे दोस्तों विद इन ए सेकंड आपका पेमेंट कंफर्म हो जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे मैंने यूपीआई का आईडी डाला और सब कुछ क्लियर हो गया। पेमेंट जैसे सक्सेस हुआ, क्या करना, सिंपली से इसको स्क्रॉल कर लेना है एंड फिर से हमें अपने Coin Dcx के एप्लीकेशन पे जाना है। एंड देख सकते हैं मेरा यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है।
थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लेगा एंड ऑटोमेटिक बैक होगा, आपको यहाँ पे बैक नहीं करना है, ठीक है। जैसे कि देख सकते हैं मेरे यहाँ पे डिपॉजिट दोस्तों सक्सेसफुल हो चुका है सौ रुपये का एंड इंस्टेंट हो गया, पाँच सेकंड का भी इसमें टाइम मेरा नहीं लगा। तो दोस्तों इस मेथड का अप्लाई करके आप जो है यूपीआई के थ्रू डिपॉजिट कर सकते हो। आपको ये वीडियो और जानकारी कैसी लगी नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताना। एंड दोस्तों अगर आपका यूपीआई का ऑप्शन अगर इनेबल नहीं है या फिर चालू नहीं दिखा रहा है या फिर दोस्तों यूपीआई का ऑप्शन नहीं आ रहा है, फिर भी आप नीचे comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट वीडियो वही होगा कि यदि आपका यूपीआई अगर चालू नहीं है फिर भी आप यूपीआई के थ्रू कैसे डिपॉजिट कर सकते हो। काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा वो, तो उसके लिए चैनल के साथ ज़रूर बने रहिएगा दोस्तों। एंड यदि आप हमारे टेलीग्राम में भी ज्वाइन नहीं है तो नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे देखने को मिल जाएगा, तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों इसी तरह की वीडियोज़ में, तब तक धन्यवाद, thank you.